इतिहाद न्यूज को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमार चानल को लाइक कीजिए और बेल आइकाउन पर क्लिक कीजिएगा सर पूरे देश में यनारसी CAA को लेकर विरोध हो रहा है हजारों लाखों की ताइदात में लोग सड़कों पर निकले हुए लेकिन आप जो है समर्तन में उतरे हैं तो आपके साथ लोग भी काफी कम है तो ऐसा नहीं लगता कि आप जो है विरोधकों के मुकाबले में बहुत प्रस्ताव रखा गया पूरी सूजबोच से रखा गया है और यह जरूरत पिता देश के लिए हम भी जानते हैं शायद पूरे देश बर में 25 लोगों ने विरोध किया रहेगा सर लोगों का कहना है कि धर्म विशेश को टार्गेट करने के लिए यह कानून पास किया गया ह तो इसके बारे में आप क्या कहेंगे इसमें धर्म विशेश किसी भी धर्म का जो हमारे नेवर्वूड कंट्री से उनके उदर जो कोई भी अलपसंक्यक है धार्मिक धार्मिक उत्पीडाना के बली चड़े है और जो दुकी है उन लोगों को भारत में लाकर संपूर्ण न इसमेँ ने बी現在 हालत में इस तरह के भी विशो के बहुत सारी देश इसके प्रेट फिर विश्व में विशू के इस कहा कि इस बिल को लागुन नहीं करना चाहिए तो इसके बारे में कहा है अमरीका में जो नागरी कता के लिए डानौल्ड ट्रम्प ने अभी दो साल पहले एक बिल को लाने की कोशिश किया था वो पीछे हट गए सब को मालूम है तो हम यह कहते हैं कि दूसरे देशों के साथ हम तुलना नहीं कर सकते हैं इस बात को भी हम याद दिलाएंगे कि उनके साथ हम तुलना किस विश्वे में करें जो अपराद संक्या है उसको घटाने में हम कर सकते हैं लेकिन आरतिक श्टिति नहीं थो इंपोर्ट एक्सपोर्ट में और कुछ विधन्यान में टेक्नलोजी में देश की सवराग्शुना में हम पाकिस्तान से तुलना न करें गे और हम अपने देश के केंद्र मंतरी जी को भी कहेंगे कि ये गलत चीज़ है, हम बांगला, पाकिस्तान या अफगानिस्तान के साथ तुलना नहीं करनी चाहिए भारत देश का सर ये नेपाल की जीड़ी भारत से भी बहतर बनती जा रही है, भारत की नीचे गिरती जा रही है, इस पर क्या कही है नेपाल का राष्ट्र नीती स्पस्ट है, विदेश नीती, इसलिए हम बोलते हैं, हम किसी भी कानून को जब लागू करते हैं, हम नेपाल के साथ, बृटेन के साथ, अमरीका का साथ, हम लोग और इसरेल के साथ भी, हम लोग टेकनालोजी, आर्थिक सिती के उपर हम को साथ कड़ा होता है तो इधर जब कानून सक्ति से लाना चाहते हैं तो उसका विरोध करता है इसलिए हम लोग इस बार सरकार के साथ में खड़े हो सर यह कहा जाता है कि देश हिंदू राष्ट की तरफ जा रहा है क्या यह भारत के जो सम्वीदान है जो धर्मनी जो समाज की रक्षणा के लिए आते हैं रक्षा के लिए उनके ऊपर पत्र बाजी होता है तो उदर पोलिस गुसती है उदर की जो वाइस चैंसलर है वो बोलती है कि बिना इजाजत के पोलिस अंदर गुस गई लेकिन हम यही सवाल वाइस चैंसलर मैडम से पूचना चाहत है हमारे देश में आतंग की गुस्पेटी गुसे तो चलेगा लेकिन हमारे देश केंदर के यूजिस यूशिटी ग्रांट कमिशन के तहट जो फंड्स लेता है हमारे देश का विश्व विद्याले और हमारे जो रक्षाबलों के उपर पत्राओं करते हैं उनको रोकने के लि को घुज कर तोड़ पोड़ करते हैं और यह भी इलजाम लगाया जा रहा है कहीं सारे न्यूश चैनलों के जरीए से कि आरेसस के लोग पुलिस की वर्दी में जाकर वहां पर फसाद मचा रहे हैं यह क्या सही है और पुलिस का अगर बरबरियत की वीडियो वाइरल हो रहे हैं उनके जरीए जो इंफॉर्मेशन लेकर पुलिस डिपार्टमेंट ने कारवाई लागू किया है तो हम ऐसा कहना चाहते थी पुलिस नहीं तो पुलिस के वर्दी में कोई दूसरे संगटन के लोग इसमें घुसे नहीं है मंगलूर में जो गोली बारी हुई है उसमें दो लोग मारे गए यड़ोपा सरकार कहती है कि हम उन्हें अनुदान नहीं देंगे फिलाल लेकिन बंगाल से ममताब अनरजी कहती है कि हम अनुदान देंगे तो यह क्या है जैसे हम लोगों ने देखा कि CCTV फूटेशिस में भी पोलिस डिपार्टमेंट ने यह दिखा दिया कि कैसे यह स्क्रिप्टेड पूर्व नियोजित दंगा कराया गया था और इसलिए करनाटक प्रदेश कांग्रेस कमीटी ने जो उसमें दंगों में मारे गए उनके परिवारों को 7 लाग रुपई मुहावजा उन्होंने घोशित कर दिया तो यह साफ मालूम पड़ता है कि जो हमारे करनाटक के विरोध विपक्ष के नेता है वो लोग जो इदर राजकारन के तहट पॉलिटिकली सरकार का खिलाफ नहीं कर पाए तो एक स्क्रिप्टेड दंगा का उन्होंने समाज में लाकर जो अपना समर्तन पेश करने के लिए कोशिश किया है अनन्द बढ़िगेर थे हमारे साथ उन्होंने अपने खेलाट का इज़ार क्या और कहा कि यह अनरसी और सजिए यह डेश हक में है और देश के लिए यह बहुत ही कारगर है लिहाज़ इससे अमल करना चाहिए इतिहाद निचने के लिए शुक्रिया झाल